बाबा विश्वनाथ की नगरी काशी, उत्तर वाहिनी गंगा, उबलती चाय, तंग गलियां, मस्त मौला अंदाज, ये पहचान रही है बनारस की। यहाँ फिजाओं में गुलाल उड़ता रहा है, लेकिन उस दिन बनारस में स्याही उड़ी और छींटे बनारस को दागदार कर गईं।
मैं यहां पे आया तो मोदी जी के भाड़े के लोगों ने फिर से हमें काले झंडे दिखाए, हमारे ऊपर काली स्याही फेंकी।
केजरीवाल के हरियाणा रोड शो में हंगामा होता है। दिल्ली में गीता कॉलोनी में विरोध होता है। एक बार फिर दिल्ली में ही अरविंद को एक व्यक्ति तमाचा जड़ देता है। इस चुनावी गहमागहमी में ऐसे मामलों में अरविंद ही हर बार शिकार क्यों होते हैं?
उठाना मेरे को अच्छा नहीं लगा अभी जिस तरह से आपने उसको पीटा लोगों ने।
क्या ये उनकी अपारंपरिक राजनीति के तरीकों पर बाकी लोगों की खींच है या फिर उनका ही कोई पब्लिसिटी स्टंट?
आज हमने इन बड़ी बड़ी ताकतों को ललकारा इस देश के अंदर, और जब हमने उनको ललकारा है और उनका सारा रायता फैला दिया हमने, ये अच्छा खासा लूट रहे थे देश को, BJP और Congress वाले और ये इनेलो वाले सारे मिलके लूट रहे थे। हमने इनको चुनौती दी है, इनका सब गड़बड़ कर दिया हमने।
यूपी में ही रैली के दौरान Akhilesh Yadav पर चप्पल फेंकी गई। चप्पल फेंकने वाला सिस्टम से परेशान था, उसकी फरियाद कोई नहीं सुन रहा था। हताशा में चप्पल ही उछाल दी। नेताओं की जनता से दूरी लोगों को हलकान करती है। गुस्से का इजहार पहले भी किया जाता रहा है। काले झंडे विरोध में नारे प्रतीक हुआ करते थे। तब के विरोध शालीन थे, आज बौखलाहट दिखती है, कम होती सहन शक्ति दिखती है। राजनीतिक विरोध में बयानबाजियां भी सरहद लांघ गई हैं। मोदी पर विरोधियों ने हमले करने शुरू किए तो इमरान मसूद हो या आजम खान या फिर बेनी प्रसाद वर्मा, जबान फिसली तो फिसलती ही चली गई। राजनीतिक बढ़त बनाने के लिए असहिष्णुता इस कदर बढ़ गई है, सवाल उठता है कि इससे लोकतंत्र पर कैसा और कितना असर पड़ेगा। Janadesh desk, D D news.